किसान भाइयों, मिर्च की खेती आज भारत में बहुत ही बड़े पैमाने पर की जा रही है और अगर आप भी व्यावसायिक तौर पर मिर्च की खेती करना चाहते हैं तो आपके लिए ज़रूरी है कि इनमें लगने वाले रोगों को आप पहचान पाएँ और ससमय उनका प्रबंधन कर पाएँ। जी हाँ, तो इसी विषय पर हम आपको जानकारी देंगे और इस जानकारी को लेकर आज हमारे बीच हैं डॉक्टर अंसार।
सब्जी वाली फसलों में मिर्च का एक महत्वपूर्ण स्थान है और मिर्च की जो फसल होती है बहुत सारी बीमारियों से प्रभावित होती है, जिनमें विषाणु जनित रोग जो है एक बहुत प्रमुख रोग है, जिससे मिर्च की फसल काफ़ी हद तक प्रभावित होती है और उत्पादन पर इसका काफ़ी असर पड़ता है। इसमें हम लोग जब लक्षण की बात करते हैं जो मिर्च में बीमारी आती है तो इसमें एक लीफ कल एक बहुत बड़ी समस्या आती है, जिसको हम लोग ऐठन, पत्ती का ऐठन, कुकड़ी या बहुत सारे नामों से इसको जाना जाता है, जिसमें इसमें पत्तियां ऊपर की तरफ ऐंठ जाती हैं। पत्तियों के ऐंठन के साथ साथ इनमें पत्तियों का जो शेप है, उनका आकार है, उनमें काफ़ी बदलाव आता है और पौधों की जो हाइट होती है, नॉर्मल हाइट होती है, वो भी प्रभावित होती है। या यूँ कह सकते हैं कि पौधे छोटे रह जाते हैं, स्टंटेड ग्रोथ उनकी होती है और पत्तियाँ पीली भी हो जाती हैं। इस तरह से प्रभावित पौधों में पुष्पन और फलन की काफ़ी समस्या होती है। यदि प्रारंभिक अवस्था में इस बीमारी के लक्षण पौधों में दिखाई देते हैं तो ऐसे ऐसे पौधों में फल बहुत कम आता है और उत्पादन इससे काफ़ी प्रभावित होता है। ये जो बीमारी है एक विषाणु है जिसको हम लोग लीफ कल वायरस बोलते हैं। जो लीफ कल वायरस है ये एक सफ़ेद मक्खी छोटा कीड़ा होता है जो बहुत ही छोटा होता है। सुबह हम लोग इसके पत्ती के निचले सतहों पर देखते हैं तो ये वहाँ पे चिपकी हुई पाई जाती हैं। ये सफ़ेद ये मक्खी ये इस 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 रोग का, इस वायरस का एक वाहक है जो वायरस एक संक्रमित पौधे से लेकर के दूसरे स्वस्थ पौधों में इसको फैला देती हैं। तो ये थोड़े समय में ही हम लोग देखते हैं कि जो हमारा स्वस्थ खेत है वो पूरी तरीके से उनमें विषाणु के लक्षण दिखने लगते हैं और देखते देखते हमारी जो है वह जो फसल होती है वो लीफ कर्ल से प्रभावित दिखने दिखनी शुरू हो जाती है। तो इसके नियंत्रण के लिए सबसे प्रभावी तरीका ये है कि हम इस बीमारी का नियंत्रण नर्सरी अवस्था से ही करना शुरू कर दें, क्योंकि ये जो बीमारी है वो नर्सरी अवस्था से ही मुख्य खेत में आ जाती है। तो इसके रोकथाम के लिए सबसे पहले हम हमको जो जो इसका वाहक है, रोग कीट है, सफ़ेद मक्खी है, उसको रोकना बहुत ज़रूरी, अत्यंत आवश्यक होता है। तो इसके लिए हम लोग सबसे पहले करेंगे जो हम लोग नर्सरी जो उगाएंगे, जिसमें मिर्च की करेंगे, उसको हम लोग एक बारीक फाइन नेट से उसको हम लोग ढक करके रखते हैं ताकि उसके अंदर सफ़ेद मक्खी का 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 प्रवाह कम हो सके और वायरस का संचरण भी कम से कम हो। तो यदि प्रारंभिक अवस्था में अगर हम सफ़ेद मक्खी के के संक्रमण को कम कर सकते हैं खेतों के अंदर, तो हमारी नर्सरी अवस्था से ही फसल जो पौधे होते हैं वो स्वस्थ होते हैं और जब हम उनको मुख्य खेत में लेकर जाते हैं तो उनमें लक्षण काफ़ी कम आते हैं। यदि अगर मुख्य खेत में पौधे की रोपाई हो गई है और यदि उनमें अगर इस तरह के लक्षण दिखने शुरू हो गए हैं, तब हम इनमें इमिडाक्लोप्रिड 17.8 एस एल वन एम एल जो है प्रति तीन लीटर पानी के हिसाब से या थायोमिथोक्साम वन ग्राम प्रति तीन लीटर पानी के हिसाब से इसको हम लोग घोल बना करके इसको हम लोग 12 से चौदह दिन के अंतराल पे कम से कम तीन से चार बार छिड़काव करें। इससे सफ़ेद मक्खी का का जो खेत में जो फैलाव है वो काफ़ी हद तक रुकेगा और वायरस का जो ट्रांसमिशन है, जो फैलाव है, वो भी काफ़ी हद तक रुकेगा।